Israel और ईरान के बीच भीषण लड़ाई छिड़ गई है। बड़ी खबर, बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं। Israel पर हमले की तैयारी में है ईरान, ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। Israel पर हजारों ड्रोन रॉकेट दाग सकता है ईरान, ये जानकारी मिल रही है। इराक, लेबनान भी Israel पर हमले की तैयारी में है। भारतीय दूतावास ने भारतीयों के लिए निर्देश जारी कर दिए हैं। ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। तुरंत लेबनान छोड़ने के लिए कहा गया है। भारतीय दूतावास ने सभी नागरिकों के लिए बाकायदा एक अलर्ट जारी कर दिया है, निर्देश जारी कर दिया है और कहा गया है तुरंत लेबनान छोड़ें, यानी भीषण जंग होने जा रही है। Israel पर हमले की तैयारी में है ईरान, ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। ईरान और Israel के बीच तनाव इस समय चरम सीमा पर पहुंच गया है। हानिया पर हमले के बाद ईरान की ओर से बदले की कार्रवाई की जा रही है, तो वहीं अब ईरान जो है हमले के अंदेशे को देखते हुए Israel और उसका खास सहयोगी अमेरिका भी तैयारी करने में जुट गया है। फिलहाल ये ईरान और Israel के बीच जो भीषण जंग चल रही है, उन सब के बीच अब ये बड़ा अलर्ट जारी किया गया है, निर्देश जारी कर दिए गए हैं भारत की तरफ से लेबनान में जो भारतीय नागरिक रह रहे हैं उनके लिए, और कहा गया है तुरंत लेबनान छोड़ें सभी भारतीय। ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं, चौंकाने वाली खबर। किस तरीके से हानिये की मौत के बाद जो हमास का चीफ था, पॉलिटिकल नेता था, पॉलिटिकल लीडर हानिये, उसकी मौत के बाद उसको ढेर करने के बाद अब जो है Israel पर बड़ा हमला हो सकता है। Israel पर बड़ा अटैक करने की तैयारी में है ईरान। ईरान, इराक और लेबनान ने Israel को घेरना शुरू कर दिया है। ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं, चौंकाने वाली खबर बता रहे हैं किस तरीके से मिडिल ईस्ट अब जो है आ, कह सकते हैं एक भीषण तबाही देखने को मिल सकती है। इधर अमेरिका ने भी अपने कमांडो उतार दिए हैं Israel के समर्थन में और कहा है कि अगर ईरान ने हमला किया Israel पर तो भीषण तबाही होगी मिडिल ईस्ट में, ये चेतावनी दे दी है। हाई अलर्ट पर है इस वक्त पूरा Israel. ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। जबरदस्त तरीके से भीषण जंग होने जा रही है Israel और ईरान के बीच। ईरान के समर्थन में इराक और लेबनान भी आ गया है, इन्होंने Israel को घेरना शुरू कर दिया है। इसी को लेकर भारतीय दूतावास की तरफ से लेबनान में भारतीय नागरिकों के लिए निर्देश जारी कर दिए गए हैं और कहा गया है तुरंत लेबनान छोड़ें, यानी किसी भी वक्त एक भीषण जंग हो सकती है और इस जंग का अंजाम क्या होगा ये देखना बड़ा महत्वपूर्ण होगा। फिलहाल तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से फुल एक्शन में इस वक्त बेंजामिन नेतन्याहू दिख रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से हमास का मुखिया मारा गया है उसके बाद लगातार मिडिल ईस्ट में लड़ाई छिड़ती जा रही है। ईरान, इराक समेत खाड़ी मुल्क के जितने भी देश हैं वो सब इस वक्त जो है कहीं ना कहीं ईरान के समर्थन में दिखाई दे रहे हैं। और जिस तरीके से Israel ने ईरान में घुसकर बाकायदा हमास के मुखिया को मार गिराया था, उसके बाद अब जो है जंग लगातार बढ़ती जा रही। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जबरदस्त तरीके से रोचक कह सकते हैं जंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है। इसमें कितने नागरिक मारे जाएंगे इसकी आप कल्पना कर सकते हैं। बीते साल सात अक्टूबर को जब हमास और फिलिस्तीन ने किस तरीके से हमला किया था Israel पर और करीब 1200 नागरिक मारे गए थे, 250 नागरिकों को इसी हमास के मुखिया ने बंधक बना लिया था, जो आप तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस हानिये को जब ढेर कर दिया Israel ने, उसके बाद दोनों देशों के बीच, ईरान और Israel के बीच जो है जंग लगातार बढ़ती जा रही है। अब इस बीच रक्षा एक्सपर्ट ने दावा कर दिया है कि ईरान पर, Israel पर यह हमला इसी साल अप्रैल में वो अटैक में सबसे बड़े स्तर पर होगा। फिलहाल यह बेहद अहम आपको खबर बता रहे हैं, Ismail Haniyeh के बाद ईरान अपना बदला लेने की योजना बना रहा है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि आईडीएफ को उसके पड़ोसी देशों में ईरान की ओर से 170 ड्रोन, 30 क्रूज मिसाइल और 120 बैलिस्टिक मिसाइलें भेजे जाने की सूचना है। फिलहाल बड़ा हमला करने की तैयारी में है इस वक्त ईरान। तो एक बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं Israel और ईरान से जुड़ी हुई, जहां पर हानिये की मौत के बाद हानिये को जब Israel ने मार गिराया, उसके बाद अब जो है Israel और ईरान के बीच एक भीषण युद्ध होने जा रहा है, क्योंकि ईरान ने Israel की घेराबंदी शुरू कर दी है। ईरान के साथ साथ लेबनान, इराक भी ईरान के साथ खड़ा है, उसने मिलकर Israel को घेरना शुरू कर दिया है और एक पूरी प्लानिंग तैयार की जा रही है, पूरी एक योजना तैयार की जा रही है कि किस तरीके से Israel में जो है हमले करने हैं। Israel पर हजारों ड्रोन रॉकेट दाग सकता है Israel, ऐसी ईरान, ऐसी जानकारी मिल रही है। फिलहाल ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। Israel की मदद के लिए अमेरिका आगे आ गया है और अमेरिका चेतावनी भी दे रहा है ईरान को कि अगर आपने हमला किया Israel तो इसका अंजाम काफ़ी बुरा होगा। लेकिन आप देखिए किस तरीके से हमास नेता Ismail Haniyeh की हत्या के बाद मिडिल ईस्ट में एक बार फिर से तनाव बढ़ता जा रहा है। इसी को लेकर अमेरिका ने एक बड़ा फैसला कर दिया है। अमेरिका का कहना है कि मिडिल ईस्ट में अतिरिक्त लड़ाकू विमान और नौसेना के युद्धपोत तैनात करेगा। ये बेहद अहम खबर और चौंकाने वाली खबर हम आपको बता रहे हैं। अमेरिका मिडिल ईस्ट में अतिरिक्त लड़ाकू विमान और नौसेना के युद्धपोत तैनात करने जा रहा है। इसको लेकर अमेरिका ने स्टेटमेंट भी जारी कर दिया है। अमेरिका का कहना है कि ईरान और उसके सहयोगी हमास और हिजबुल्लाह से खतरों को देखते हुए ये निर्णय लिया गया है, ये हमला कर सकते हैं, इसलिए निर्णय लिया गया है। तो आप देखिए किस तरीके से Israel के समर्थन में जो है इस वक्त अमेरिका पूरी तरीके से खड़ा है। फिलहाल Israel को घेरना शुरू कर दिया है इराक, ईरान और लेबनान ने। तो कुल मिलाकर मिडिल ईस्ट में एक बड़ी जंग देखने को मिल सकती है।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।